A stone is thrown in vertically upward direction, एक स्टोन को फेंका गया वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में विद द वेलोसिटी 5, तो इनिशियल वेलोसिटी हमें दे रखी है 5 मीटर पर सेकेंड। और if the acceleration of stone is during the motion is 10 metre पर सेकेंड स्क्वायर, तो एक्सेलरेशन हमें कंसिडर करना है यहाँ पे अपवर्ड डायरेक्शन में जी की वैल्यू जो है 10 लेनी है, 10 मीटर पर सेकेंड। जी और ए सेम ही है क्योंकि ये ग्रेविटी की बात हो रही है, ठीक है, तो ए और जी एक ही बात करते हैं। अपवर्ड फेंका गया, इन डाउनवर्ड डायरेक्शन भी 10, अपवर्ड भी 10 होता है। What will be the height attained, S पूछा है, height attained and how much time it will take to reach there, और कितने समय में वो वहाँ पहुँचेगा ये भी बताना है। जब हम किसी चीज़ को ऊपर की ओर फेंकते हैं, ध्यान से सुनना बात को, जब किसी चीज़ को ऊपर की ओर फेंका जाता है तो पहले तो वो स्पीड से जाएगी और फिर उसकी स्पीड घटते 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 एक फाइनल पॉइंट पे आके वो मैक्सिमम हाइट जहाँ पहुँचेगी तो वहाँ final speed v is equal to क्या हो जाएगी, जीरो हो जा-, फिर वो उसके बाद दोबारा वापस आना शुरू करेगी, तो एक कुछ क्षण के लिए उसकी स्पीड जीरो हो जाएगी, वही उसकी मैक्सिमम हाइट होगी। तो इससे हमें क्या पता चला कि जब कोई चीज़ ऊपर की ओर जा रही है तो वो उसकी फाइनल वेलोसिटी तो हमें पता ही है जीरो है, इनिशियल भी पता है वो 5 दे रखी है, 5 मीटर, ए की वैल्यू भी पता है, ए की वैल्यू कितनी दे रखी है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दे रखी है। तो आपके पास क्या क्या डाटा है, वी है, यू है, ए है, क्या पूछा है, टी। तो कौन सी इक्वेशन लगेगी, first, first equation v is equal to U plus A T. दूसरा फिर हम एस निकालें, तो एस निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, थर्ड इक्वेशन में v square is equal to U square plus two A S, तो इससे हम मैक्सिमम हाइट भी निकाल सकते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो फर्स्ट और थर्ड इक्वेशन से इजीली सॉल्व हो जाएगा, होने को आप सेकंड इक्वेशन से भी सॉल्व कर पाएंगे। तो गिवन था 5 मीटर पर सेकंड माइनस टेन, ये हो गया। इक्वेशन थर्ड हमने अप्लाई करी तो डिस्टेंस हमने कैलकुलेट कर लेनी है, टू इंटू माइनस टेन और जीरो का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, तो ट्वेंटी माइनस के ट्वेंटी एस और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, और इसके बाद minus twenty five divide by minus twenty, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, answer will be one point two five metre पर second. First equation of motion हमने अप्लाई किया, v is equal to U plus A T apply किया, तो v माइनस यू, यू उधर चला गया तो v माइनस यू हो गया, टी से डिवाइड, वो ए से डिवाइड हो जाएगा, तो ए से डिवाइड हो जाएगा तो टाइम कैलकुलेट हो जाएगा, और टाइम कैलकुलेट कर पाएंगे तो आप zero minus five upon minus ten, तो time is point five second, यानी आधा सेकेंड, वन बाई टू सेकेंड जिसको हम कहते हैं। क्लियर?